आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तीन लाख रुपए तक के अल्पावधि कृषि ऋणों पर ब्याज में डेढ़ प्रतिशत सब्सिडी का किया अनुमोदन। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 28 अगस्त को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार करेंगे साझा। शहडोल जिले में नई शिक्षा नीति के आधार पर शासकीय और अशासकीय स्कूलों में बस्ते का बोझ हुआ आधा। और इंदौर में गोगा नवमी पर्व पर जनप्रतिनिधियों के साथ ही शहर के संगठनों द्वारा चलाया जाएगा स्वच्छता महाजनभागीदारी अभियान। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तीन लाख रुपए तक के अल्पावधि कृषि ऋणों पर ब्याज में डेढ़ प्रतिशत सब्सिडी का अनुमोदन किया है। नईदिल्ली में आज कैबिनेट की बैठक के बाद मीडिया को जानकारी देते हुए सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा है कि यह निर्णय कृषि क्षेत्र में समुचित ऋण प्रवाह को सुनिश्चित करने के लिए किया गया है। उन्होंने कहा कि इस निर्णय से चौंतीस हजार आठ सौ छप्पन करोड़ रुपए की लागत आएगी, जो सरकार ऋणदाता संस्थाओं को उपलब्ध कराएगी। सरकार ने यात्रा, पर्यटन और आवभगत क्षेत्र के लिए आपात ऋण सुविधा गारंटी योजना की सीमा पचास हजार रुपये बढ़ाने के निर्णय को भी मंजूरी दी है। मंत्री ने यह भी बताया कि कैबिनेट में पेटेंट आवेदकों और अनुसंधानकर्ताओं सहित उपयोगकर्ताओं को परंपरागत जानकारी डिजिटल लाइब्रेरी तक पहुंच प्रदान करने का भी अनुमोदन किया है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 28 अगस्त को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करेंगे। प्रधानमंत्री ने लोगों से इसके लिए अपने सुझाव भेजने को कहा है। ट्वीट संदेश में श्री मोदी ने कहा है कि विभिन्न विषयों पर उन्हें भेजे गए सुझावों को कार्यक्रम में शामिल किया जाएगा। लोग अपने विचार नमो ऐप और my G O V dot open forum पर भेज सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने आज पार्टी के संसदीय बोर्ड और केंद्रीय चुनाव समिति का पुनर्गठन किया। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के नेतृत्व में संसदीय बोर्ड में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और गृह मंत्री अमित शाह शामिल हैं। बोर्ड के नए सदस्यों में मध्यप्रदेश के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री सत्यनारायण जटिया, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा, पूर्व केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल, राज्यसभा सांसद के लक्ष्मण, पूर्व लोकसभा सांसद सुधा यादव और इकबाल सिंह लालपुरा हैं। पार्टी की केंद्रीय चुनाव समिति में महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव तथा राज्यसभा सांसद ओम माथुर को शामिल किया गया है। हर घर तिरंगा अभियान और स्वाधीनता के पचहत्तर वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में केंद्रीय संचार ब्यूरो भोपाल द्वारा सुभाष एक्सीलेंस स्कूल में आयोजित तीन दिवसीय चित्र प्रदर्शनी का आज समापन हो गया। पंद्रह से आज तक आयोजित इस प्रदर्शनी में बड़ी संख्या में लोगों ने स्वाधीनता से संबंधित चित्रों के माध्यम से आजादी के विषय में जानकारी हासिल की।
आज आयोजित समापन समारोह में मुख्य रूप से पद्मश्री डॉक्टर विजय श्रीधर और वरिष्ठ पत्रकार श्री राजेश बादल उपस्थित थे। अपने संबोधन में वरिष्ठ पत्रकार श्रीधर जी ने स्वाधीनता आंदोलन में भोपाल में हुई आजादी से संबंधित घटनाओं का जिक्र किया। वहीं राजेश बादल ने नई पीढ़ी को मध्यप्रदेश के जलियांवाला बाग, चरण पादुका कांड और प्रदेश के वीर सेनानियों के योगदान से परिचय कराया। कार्यक्रम के आरंभ में प्रश्न मंच का आयोजन किया गया। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या फिर AIR न्यूज़ ऐप पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। शहडोल जिले में केंद्र सरकार की नई शिक्षा नीति के तय मानक के आधार पर शासकीय और अशासकीय स्कूलों में बस्ते का बोझ आधा कर दिया गया है। जिले के प्रभारी मंत्री ने इसकी घोषणा की है। नई शिक्षा नीति में बच्चों के वजन के 10 प्रतिशत से अधिक बस्ते का बोझ नहीं होना चाहिए। बोझ कम करने के लिए शहडोल कमिश्नर राजीव शर्मा की अगुवाई में एक अगस्त से विशेष अभियान चलाया जा रहा था, जो तेरह दिन तक चला। शासकीय स्कूलों में अब प्री प्राइमरी के बच्चों को बैग लेकर स्कूल नहीं आना पड़ता है। निजी स्कूलों में सात से आठ किलो के बस्ते के बोझ को पांच किलो कर दिया गया है। कमिश्नर राजीव शर्मा ने बताया कि बोझ कम होने से बच्चों को बड़ी राहत मिली है। गोगा नवमी पर्व पर सफाई मित्रों के अवकाश के दौरान शहर की सफाई व्यवस्था प्रभावित न हो, इस उद्देश्य से 21 अगस्त को प्रातः सात बजे स्वच्छता महाअभियान के तहत जनप्रतिनिधियों के साथ ही शहर के अन्य संगठनों द्वारा स्वच्छता महाजनभागीदारी अभियान चलाया जाएगा। इंदौर नगर निगम महापौर पुष्यमित्र भार्गव और आयुक्त प्रतिभा पाल ने बताया है कि सफाई मित्र पूरे वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिनों में से तीन सौ चौसठ दिन तक उपस्थित रहकर शहर की सफाई का कार्य करते हैं और वर्ष में केवल एक दिन गोगा नवमी के दूसरे दिन अवकाश पर रहते हैं, इसलिए हम उनके सम्मान में जनभागीदारी से शहर में सफाई कार्य करेंगे। पन्ना में आज हलछठ और श्री बलदेव जन्मोत्सव पर श्री बलदेव जी मंदिर को आकर्षक ढंग से सजाया गया है। पन्ना जिले में इस महोत्सव का एक अलग ही महत्व है। इस मंदिर में भगवान कृष्ण के बड़े भाई बलदाऊ जी की विशाल शालिग्राम प्रतिमा है। मंदिर के पुजारी योगेंद्र अवस्थी बताते हैं कि इस संरचना का मंदिर पूरे विश्व में कहीं और नहीं है। ये मंदिर करीब 300 साल पुराना है, जिसे तत्कालीन पन्ना महाराज द्वारा बनाया गया था। सीहोर जिले के मूल निवासी और वर्तमान में शाजापुर के मोहन बड़ोदिया में पदस्थ तहसीलदार नरेंद्र ठाकुर और सीहोर के नसरुल्लागंज में पदस्थ पटवारी महेंद्र रजक जल हादसे का शिकार हो गए। दोनों अपनी निजी कार से देर रात एक पार्टी से जब घर लौट रहे थे, तभी इनकी कार सीहोर की सीवन नदी की करबला पुल में पानी के तेज बहाव में जलमग्न हो गई। पुलिस ने सूचना के बाद एसडीआरएफ से रेस्क्यू करवाया। आज सुबह सीवन नदी के अवंतिकापुरा गांव के पास गहरे जल में कार फंसी मिली। वहीं कार में सवार पटवारी महेंद्र रजक का शव गांव छापरी के पास मिला, लेकिन फिलहाल तहसीलदार नरेंद्र ठाकुर की खोज जारी है।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। राज्यपाल मंगूभाई पटेल कल आगरमालवा जिले के एक दिवसीय भ्रमण पर रहेंगे। वहीं राज्यपाल ने आज रतलाम में आदिवासी सांस्कृतिक प्रदर्शनी का अवलोकन किया। जबलपुर में बरगी जलाशय के बढ़ते जलस्तर को देखते हुए आज बांध के दो गेट और खोले गए हैं। अब पंद्रह गेटों से जल छोड़ा जा रहा है। जल निकासी की मात्रा भी बढ़ाकर एक लाख अड़तालीस हजार क्यूसेक कर दी गई है। वहीं खंडवा जिले में इंदिरा सागर बांध के बारह गेट और ओमकारेश्वर बांध के तेईस गेट खोलकर पानी छोड़ा जा रहा है। झाबुआ में मलेरिया और डेंगू जैसे रोगों के प्रसार की आशंका को देखते हुए इन रोगों पर नियंत्रण के लिए सघन लार्वा सर्वे का कार्य किया जा रहा है। राजगढ़ जिले में प्राथमिक विद्यालय रघुनाथपुरा के बच्चों द्वारा लिखी किताब बालवाणी का आज कलेक्टर ने विमोचन किया। बड़वानी में आज जल जीवन मिशन के अंतर्गत जिले के चिन्हित चौहत्तर गांवों में हर घर जल प्रदाय की विस्तृत कार्य योजना निर्माण के लिए बैठक का आयोजन किया गया। धार जिले में प्रदेश के लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी द्वारा टीकाकरण अभियान के तहत धामनोद में स्वास्थ्य अधिकारियों और कर्मचारियों को शपथ दिलवाई गई। नर्मदापुरम जिले में टीपीडी और टीडी टीकाकरण अभियान के दौरान सत्तावन हजार चार सौ चौरानवे बच्चों को टीके लगाए गए। और नीमच में मध्यप्रदेश जन अभियान परिषद द्वारा महर्षि श्री अरविंद के एक सौ पचासवें जन्म वर्ष के अवसर पर सार्धशती कार्यक्रम का आयोजन किया गया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तीन लाख रुपए तक के अल्पावधि कृषि ऋणों पर ब्याज में डेढ़ प्रतिशत सब्सिडी का किया अनुमोदन। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 28 अगस्त को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार करेंगे साझा। शहडोल जिले में नई शिक्षा नीति के आधार पर शासकीय और अशासकीय स्कूलों में बस्ते का बोझ हुआ आधा। और इंदौर में गोगा नवमी पर्व पर जनप्रतिनिधियों के साथ ही शहर के संगठनों द्वारा चलाया जाएगा स्वच्छता महाजनभागीदारी अभियान। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।